आज हम सोच रहे हैं कि पूरा systematic पढ़े हैं, systematic मतलब zero से लगा के end तक, जब कभी भी हम किसी भी sentence की सुरुआत करते हैं, या कहें किसी भी भासा की बोलनी की सुरुआत करते हैं, तो पहले ये देखा जाता है उसका use कहा हो रहा है, क्योंकि हम सीख रहे हैं यहाँ पे speaking, यहाँ किसके पास कितना knowledge है वो important नहीं है, कहते हैं कि बोलना तो कोई भी सीख जाता है, बोलना तो जल्दी सीखा जा सकता है, परन्तु किस समय, कब, कहां, क्या बोलना है, यह सीखने में पूरी उमर लग जाती है, समझ मैं है, इसका मतलब वही है कि हमें बोलना, सीखना बहुत important ह और वो भी कैसे बोलना है, यह जादा important है, तो अब हम करते क्या है, अब हम जनरल ही देखते हैं, जब हम कहीं जाते हैं, किसी office में या कहीं भी, तो कहां से सुरुआत होती English बोलने की, permission से, permission मांगने के लिए आप क्या बोलते हो, मैं I come in, क्या बोलते हो, मैं I come in, क्या मैं अ अंदर आ सकता हूं, मैं I come in, क्या मैं अंदर आ सकता हूं, क्या मैं बाहर जा सकता हूं, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूं, मैं I come in, क्या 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 मैं I come in, क्य मरे इडिश्टर वी中-oyo very simple ठीज ए अच्छा बोलने का और क्या तरीका हो सकता है पर्मिशन के लिए के हम में ही बोला जा सकता है और भी कुछ हो था एक्स्कुज मी बोल सकते हैं एक्सक्वूज मैं मतलब सोता है जड़ा सुनिंए है का हम जातनेकने भी भी बौल सकते है किना कमें लेकिन प्लीज लगाना पड़ेगा ठीक है प्लीज क्यों लगाना पड़ेगा क्यों किन इन फॉर्मल है कैन फॉर्मल नहीं है कैन इन फॉर्मल समझते हो फॉर्मल का मतलब होता है ऑप्चारिक और इन फॉर्मल का मतलब होता है अनौप्चारिक जब किसी कहां पु और रेक्टर को या प्रंसिपल को या किसी भी बड़े अधिकारी को उच्छ अधिकारी को पत्र लिखते हैं वो कौनसा लेटर होता है फॉर्मल और जब अपने दोस्तियारों को लिखते हैं तो क्या लिखते हैं इनफॉर्मल कुछ भी कहीं भी लिख दो चल जाएगा ठीक है और दोस्तियार में तो इनफॉर्मल ही जादा होता है ठीक है जैसे कि माली जी जब हम अच्छ अधिकारीं से बात करेंगे तो बड़े सम्मान से करेंगे आप ठीक है और दोस्तों से तू तेरा बाप ठीक है यस डारेक्ली बूल देते हैं ठीक है जैसे किसी ने कहा कोई करूंगा मैं 50 साल तक तो पैसे कमाऊंगा बहुत ज़्यादा उसके बाद फिर मैं 10 साल लोगों की सेवा करूंगा फिर मैं 10 साल भगवान का भचन करूंगा तो दोस्त अगर होगा तो अरे तब तक तू मर जाए करें तब तक तू जीए गई नहीं ठीक है कि कई बार फोन अगर को दोस्त तो डैरेक्ट फोन बोले कि का है का इस अगर दोस्त को फोन लगाया रहा है उसने का हलो कौन बोल रहे हैं तो मरे पापा बोल रहे हैं का हूँ जल्दी आजाओ अमंग दाफ्रैंट्स इसलिए दुनिया में कह देना थे ना दोस्ती से बढ़कर को रिस्ता ही होता है ठीक है स्वधामा और कृष्णी की दोस्ती तो आप जानते ही हैं हमने बहुत पड़ी है कि भगवान कृष्णी को मतला बिलकुल भी इस बात का घमंड नहीं था कि वो राजा है और एक भिखारी को गले लगा रहे हैं क्योंकि वहां पर कांसर फ्रेंड्शिप का है और आप si the friendship is better और greater than any other relation of the world, that is why Systems Engineersmäß बहुत यथी आप में अच्योंतों और बना सौरत की कुछ भी नहीं है लोग यह कहते है आज कल बिना सौरत की हैं है कैसे मानते हु आप चीजशución्फ यह कोछ भी नहीं है अगर माली जी आपको पढ़ना अच्छा लगेगा तब ही न आओगे, कि बैसे ही आगे बैठ जाओगे, आपका दोस्त आपके किसी काम का नहीं है, तब भी क्या उससे दोस्ती करोगे क्या, कुछ ना कुछ काम का तो हो गई, कुछ नहीं करेगा तो आपका इंटर्टेंडमे he can help me okay कुछ नहीं तो आपको आपसे नॉलिज में ज्यादा हो सकता है तो आपको यह भाव होगा कि he can help me anytime okay that's why तो यह बात समझ में आगए आपको की permission के लिए हम मेकाप रियोग कर सकते हैं में आए कमिन यह हमारा आज का प्रिवेज्ट रशपन है और चुकि आप फीभी ने कहते हैं कर सकते हैं कमिन प्लीज अच्छा एक और कर सकते हो आपders कर सकते सकते चीज और कर सकते हैं शुडाई कमिन हो क्या जाना चाहिए चुड़ाइ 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 प्रता चलै कि बड़ी मुश्किल से चप्रासी प्यून भक्राजिए निकाल दी और याने दिया बड़ी मुश्किल से खाते हुए आप है और डार्यक्ट आपको आपको यह बोल सकते हुआ है हैं सर क्योंकि आप शर नहीं है कि को अनिमती देगा नहीं तो में टोला जा सकता है यह हो गया उसके बाद हम बात करते हैं कि हमें छोटी-छोटी चीज आने चाहिए अगर छोटी-छोटी चीज आ गई मेरे हिसाभ से आपको सब चोटी चोटी चीज हैं पता है होता क्या है चीज़ां बिखरी पड़ी होती है उन्हें अरेंज करना होता है अब यहां पे टेबल जमा हुआ है यहां पे बोर्ड लगा है, यहां पे बोडियम रखा हुआ है यहाँ पे stage बना हुआ है, वहाँ पे chairs रखी हुई है अगर माली जी इस सब को ऐसा बिखरा दिया जाए तो यह जगे भी कम पड़ेगी ऐसे ही क्या है कि जो वेक्ति कॉलिज में आ गया है जो student कॉलिज में आ गया है उसे ऐसा नहीं है कि English नहीं आती English सबही को आती, सबने English पढ़ी है Science में English के word जरूर होते है जब भी कोई Hindi का word लिखा होता है bracket में English भी लिखी होती है जैसे मैं भी पड़ता था जैसे Fit Carry पड़ता था फिट करी bracket में लिखा होता था alum, ठीक है कहीं लिखा होता था मिसर्ण गें लिखा था मिक्षर कहीं लिखा होता था कवह लग मत बन Y on को हायो यह कि वो कहीं ना कहीं आप हो ईंगलिश धीर धीर यह को से होसुज करते हैं लिगन हैं जब कुछ चीज्जitäten बनाने की बात है तो हम से 的 नहीं बनता और सब चीज़ भा अस परसं मेट में नगे रोबस्त बट रहा है तो हाँ यार सर आप से लडाई-वडाई की बात कर रहे हैं हराने की बात कर रहे हो लेकिन अगर मैं कहूं कि same sentence आप बोलिए can you speak the same आप बोलो कि no sir I can't problem is that we don't know arrangement of the sentence so we are to learn arrangement अब arrangement कैसे सीखेंगे सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि sentence के part क्या है part of speech जिसे कहते है उसके part क्या है quarter to rule you a ہी क्या होता है सी क्या होता है it क्या होता है s n क्या होता है singular number ओप n क्या होता है singular number सारे third form के लिए singular और प्रता करेंगे वह मामा चार्चा दादा नाना काका काकी सब के लिए समझ भाय है चलो अब उसके बाद हम जब बात करते इनके क difícil कुछ पजयाशिप की कुछ पजयाशिप माई माई मतलब यूर अवर दियर उनका हिस हर इट्स इट्स उसका एनी नौन लिबिंग का कोई भी नौन लिबिंग का हो जाएगा है राम अगर यहां राम ले लिया जाए तो राम का और चिल्डरंस जिल्डरंस दे मनाते हैं बाल दिवस बच्चों का दिन चिल्डरंस डे ऑके एनी प्रॉब्लम चलो अब हम इसके बाद यहाँ है कुछ अब्जाक्ट ठाइक जैसे की मी मुझे इसंटेंस की यही पार्ट पार्ट है समझ भाहिए दो ना पार्ट आप स्पीच स्पीच की यही छोड़े पार्ट है कि कि यहीं स्पीच बनती है जैसे कि मी क्या हो गया मुझे इए यू तुमको जैसे मैंने कहा कि I like you, I beat you, I miss you, तो क्या यू अब्जेक्ट, ठीक, अस, हमें, teach us, हमें पढ़ा दो, ठीक है न, help us, हमारी मदद कर दो, arrest us, हमको arrest कर दो, ऐसा बोला नहीं चाहिए, ऐसा बोला नहीं चाहिए, क्योंकि कई बार सही भी हो जाता है, लेकिन तक confidence होना चाहिए न, आप ऐसा कुछ करो गई नहीं तो, किसलिए जाओगे, ठीक है, चलो, then, लेकिन कई बार सही में हो जाता है, क्योंकि मैं, class में बेठा था, साइध ये बात मैं बता चुका आपको, तो मेरे index and training चल रही थी, मेरे पीछ एक madam बेटी हुई थी, वो भी training ले रही थी, मैं भी training ले रहा था, कि ट्रेनिंग के दोरान जब कोई पढ़ा रहा होता है मैं बात करता हूँ अपने साथियों से मैं बात करता हूँ वो तो सभी करते हैं पर मैं बता रहा हूँ सब बताते नहीं है हलागी ट्रेनिंग का पुरा समझ में आता है हमको क्या बता रहा है फिर भी हम आपस में खुसर खुसर हम करते रहते हैं तो मेडम कहने लगी एक काम करो तुम यह पढ़ा लो समझ मैं नहीं आ रहा कुछ उनको इस सुन लेने तो आप ही पढ़ा लो अब उस टाइम तो बुरा लगा लेकिन उसकी बात में वो पावर था कि आठ दिन बाद मेरा नाम जिले की मास्टर ट्रेंडिंग की लिश्ट में आ गया अब सोचो आठ दिन बाद अगर मैं उस ट्रेंडिंग में चला जाता मेरा स्वस्थ खराब होने खारण में नहीं जा पाया अगर मैं चला जाता ओके सवार हो गई पूरे ज्री में कि मात्र ऐसा बंदा था जिसका नाम आना था ज्रीप के लिए मास्ट्रेनर में और जो ब्रिटिस काउंसिल भोपाल वहां पे ट्रेनिंग थी बहुत बहुत हिट्रीन ट्रेनिंग होना था और आई was lucky to be selected for that but what can we do something different is written in the destiny I was so I couldn't attend that program training program तो एसा हो जाता है कई वार चाहिए तो his him उसे, her, उसे, and it, उसे, चिक, and Ram, Ram को, and children, बच्चो को ना, तो ये ठेखो, ये हमारी बोलने के सुवात होती हि जब भी हम, कोई भी sentence बोलते हैं तो हमें subject की जरॉद पड़ती हैं, ये हो गए, object, की जरॉद पड़ती हैं, ये हो गए, ओबर्वे की जरॉद पड़ती हैं, किस वर्फ ठीक है फर्स सेकंड थार और फूर्थ आई एंजी फूम अगर इतनी चीजें सीख गए अंग्रेजी बोलना सीख गए बस उन्हीं को आगे पीछे करते रहते हैं हिंदी में भी तो हम यही करते हैं हिंदी में कहां का दिमाग लगाते हो आप जाता हूं मैं जाता था मै जाओंगा तो मैं जाता मैं जाता तब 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 तो बराबर है यह बात है पस लास्ट का बदल रहा है मैं जाता हूं मैं जाता था मैं जाओंगा एक मैं है दूसरे में था तीसरे में गा ठीक इनी प्रब्म बस तो इसी परकार इंग्लिश में भी आप कुछ भी नहीं करते हैं ये चीजें कभी नहीं बदलती हैं ये चीजें कभी नहीं बदलती है तो आपकी वर्ब क्या बदलती है बर्ब और हेल्पिंग बर्ब उसको भी बर्बी कहें बर्ब और हेल्पिंग बर्ब क्रिया और शहाय क्रिया ये बदलती है और पूरे सेंटेंस का अर्थ बदल के ध ठीक है और कोई बर्व ले लिए मिस ठीक है और यहां से आपजेक्ट ले लिया यू आई मिस यू इसका मतलब मैं तुम्हें याद करता हूँ I miss you ठीक है उसके बाद अगर फिर से कोई बर्ब ले ली मालू यही ले लिया फिर से हमने subject I ले लिया और फिर बर्ब क्या ले ली मिस ही ले लो आई अब इस बार हमने एडी कर दिया मिस्ड आई मिस्ड यू तो देखो subject object नहीं बदला बर्ब बदल गई अर्थ बदल गया I miss you इसका मतलब मैं तुम्हें याद करता था मैंने तुम्हें बहुत याद किया I miss you very much and I have missed you second form or third form कई बार से हम होते हैं यहां पर third form है यहां पर second form I have missed you मैंने तुम्हें बहुत याद किया है मतलब मैंने तुम्हें बहुत याद कर लिया है अब मैं याद नहीं कर सकता और जादा he has missed you very much she has missed you very much उसने तुम्हें बहुत याद पिया है तो यह तो इस परकार से फस्ट हो गया second हो गया और ठाड हो गया ठीक है और आगर ऐसा हो जाए I am missing you मन्नला मैं तुम को याद कर रहा हूँ तो हो गया फुर्त टीक है अब यह मानने के चलो पस यही सब करना है सोरे यह कर दिया मैंने फूर्ट तो ऐसा होता है ठीक है तो यह मानने के चलो कि हैाई सब करना आपको आकरी तक डीक है? प्रिजेंट पास्ट पर्फेक्ट फ्यूचर कभी कंटिनियस कभी दूसरा कभी पर्फेक्ट कंटिनियस यही सब करना है अब इसको मिटा दें एक बार और एक प्रैक्टिस करने छोटी सी अब आपको भी बन जाएगा जैसे मैं स्टूडेंट हूं इस इस मेरी क्लास है इस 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 माइ क्लास बोल सकते हो क्योंकि आपके पास कोई चीज है तो दिस लगा सकते हूं इस माइ क्लास मुझे पढ़ाओ टीच मी मुझे पढ़ाओ मेरी मदद करो मुझे से बात करो मुझे से बात करो मुझे पढ़ाओ एनी प्रॉबलम यू तुम महान हो यू आर ग्रेट तुम महान हो अच्छा किसी आदमी को बोल देते हैं हम उसके हितके बात तो से मज़ा आ जाता है अपने बोले यू आर ग्रेट आदमी खुस रह जाता है भले ही महान ना हो यह ना उसे लगता है कि नहीं यह बड़ी बात है यह बड़ा भेंकर का प्रक्टिकल है यह आप किसी को उसकी तारीब करके देखो आप उसके फैबरेट हो जाएंगे और आप किसी की बड़ाई करके देखो वो एक दो दिन याद रखेगा उसके बाद आपको निगलेटे ही कर देगा लेकिन अगर तारीब करोगे ना तो सोते में भी उसके चेहरे पर समयल आ जाएगी अगर मालू 11 बच रात को रजाई उड़के सोरा एक बार मुह निकालके हस लेगा कि यारा वा क्या बात है क्या बात कही थी मेरे बारे में कि आपकी तो बाता ही अलग है आप सबसे हटके हैं you are different from others इसलिए इसका मतलब यह है कि अगर जिन लोगों से आप long term relation बनाना चाहते हो लंबे समय तक रिस्ते बनाना चाहते हैं निभाना चाहते हैं उनकी तारीफ करते रहना और जिन लोगों से पीछा चुटाते रहना पीछा चुडाना है उनकी तारीफ करना बिल्कुल जरूर नहीं दो और पीछा पढ़ जाएंगे फिर 12 बजे रात को फोन लगा देंगे आपको तो means there is a power in appreciation there is a power in commendation okay there is a power and praise in praise जानते हो प्रेज भी होता है प्रशंसा ठीक है और उसके बाद appreciation भी होता है प्रशंसा appreciate करना क्षी को है ना say speak something positive about someone okay speak something positive कुछ भी positive बूलने लोगों के बारे यह आपका सभाव होना चाहिए ठीक तुम महान हो यह तुम्हारा देश है this is your country यह तुम्हारा देश है this is your country मैं तुमको पसंद करता हूं I like you मैं तुमको प्षंद करता हूं मैं तुम्हारा पसंद करता हूं I like you very much okay हम भारती है we are Indian हम भारती है भारत हमारा देश है India is our country भारत हमारा देश है India is our country हमारी मदद करो help us हमारी मदद करो help us है ना चीक बेमांदार हैं यह उनकी किताबे हैं यह उनकी किताबे हैं उन्हें पढ़ाओ पीच देम उन्हें पढ़ाओ अभी हमारे हम बना रहा है इस प्रकास से क्या हमें ने दूसरे तरीके से और भी नहीं बना सकते जरुड़त आएगी वैसा वैसा हम बनाते चले जाएंगे पर सीखने के लिए तो हमें सरल सेंटेंस का सारा लेना पड़ता है इसी सेंटेंस इस चलो यह मुकेस है यह राज है इसका नाम राज है इस नेम इस राज इसका नाम राज है इसकी मदद करो इसकी मदद करो इसकी मदद करो उसे बलाओ कॉल हिम उसे फोन लगाओ कॉल हिम उसे अरेस्ट कर लो अरेस्ट हिम कुछ भी बलाज़ सकता है ठीक है उसे प्यार करो क्यों होगा लब हिम क्या अरे लब हिम होगा सिर्फ है ना है सबस्क्ति जर्वत नहीं कैरा एक लड़का जो है ऐक लड़का जो किलक्लास में आते थे तो था बैठा सुन सपाट क्यों बैठा एक लड़का क्या बोलता है इसे बिटामिन C की कमी है बिटामिन C की कमी में तो लड़का ऐसा कभी होता ही नहीं है ठीक है उसका दोस्त था वो मजाग कर रहा था बोले सर इसे बच्चे बड़े-बड़े आते देवर स्टुडेंट साफ कॉल इसकी साधी होने वाली है इस इंगेज़ बट भाबी इस नाट टॉकिंग तो इम तो मैं अच्छा थे बिटामिन C की कमी हो गई है क्या कर सकते हैं बच्चे तो नहीं नीचीज़ा इंवेंट कर लेते हैं तो सी जैसे माले यह लड़की है इसका नाम स्रस्टी है हर नीम इस शरश्टी इसका नाम स्रस्टी है इसे पढ़ाओ पी इसका नाम लबली है इसे खिलाओ ए इसी खिलाओ यह राम है यह राम है राम की कार बहुत संदर है राम से बात करो टॉक्टु राम से बात करो सेखर से बात करो टॉक्टु सेखर दिब्या से बात करो ठीक है एनी प्रॉब्लम बच्चे इमानदार होते हैं चिल्रन आर अनेस्ट बच्चे इनुसेंट होते हैं चिल्रन्स नहीं होगा चिल्रन अपकोस चिल्रन आर इनुसेंट चिल्रन ही बच्चे होते हैं चाइल्ड तो बच्चा होता हैं चिल्रन आर इनुसेंट बच्चे इमानदार होते हैं इनुसेंट मासूम होते हैं बच्चे मासूम होते हैं चिल्रन आर इनुसेंट ठीक है आज लाज बच्चो का दिन है इन विच्चों की मदद करो अचा निए प्रॉब्लम चलोटी के तो आज के लिए इतना काफी है इस वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे बताएंगे हम कि इसके बात क्या आपको बताइंगे, यह भी अता देरें, इसके बात हम आपको बताएंगे, कि किस परकार की helping verb हम प्रयोग करते हैं, अभी हम ने helping verb नहीं लिखी है, पर हम आपको बूल के बता दी, किल हम helping verb पढ़ेंगे, क्या है, ज्यादा लंबा वीडियो हो जाता है, तो सेल्प उसके बाद देम सेल्प और उसके बाद हिम सेल्फ हर सेल्फ इट सेल्फ राम सेल्फ सब हो जाएगा ठीक है चलो इनफ